Guys, my name is Tushar Badeewal and you watching Tushar Badeewal YouTube channel. और आज हम उसका text styling And Formatting का यार हम पहला पार्ट देख चुके हैं, यही उसका सेकंड पार्ट होने वाला है। और इसमें हम आज थोड़ी सी यहाँ पर नई चीज़ें देखने वाले हैं। तो उसके लिए मैं सबसे पहले एक एंकर टैग का यूज़ करता हूँ। तो डिव के नीचे से मैं यहाँ पर एक एंकर टैग का यूज़ करने वाला हूँ और इस एंकर टैग में हम रखेंगे H R E F is equals to, इसको हम लिंक हम यहाँ पर डाल सकते हैं, तुमको पता होगा इस एंकर टैग में। अभी मैं इसको डेड लिंक यहाँ पर कर देता हूँ, ठीक है। और इसके बाद इसको हम कर देंगे क्लोज और यहाँ पर हम लिख देंगे क्लिक मी नाउ, ठीक है। तो हमने यहाँ पर ये लिख दिया है क्लिक मी नाउ। और हम अब आ जाएंगे हमारे css वाले पार्ट पे और css वाले पार्ट में हम यहाँ पर कर लेंगे एंकर को एक्सेस और इसमें हम लग-, लिखते हैं सबसे पहले टेक्स्ट डेकोरेशन। और अब ये टेक्स्ट, तो अभी मैं यार इसको ऐसे ही सिर्फ खाली ही छोड़ रहा हूँ, कुछ इसमें अभी डाल नहीं रहा हूँ टेक्स्ट डेकोरेशन में। और एक बार अब हम इसका लाइव प्रीव्यू करके देखते हैं ये कैसा लग रहा है। तो ये क्लिक मी नाउ में टेक्स्ट डेकोरेशन क्या होता है यार, ये जो नीचे की जो लाइन आ रही है क्लिक मी नाउ के, ये होती है यार टेक्स्ट डेकोरेशन, ठीक है। अब मैं इसको इंस्पेक्ट करके देख सकता हूँ। तो क्या होता है कि डिफ़ॉल्ट अभी यहाँ पर देखो ये क्रॉस आ रही है क्योंकि अभी तक हमने यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं दी है, तो ये चीज़ अभी इम्प्लीमेंट नहीं हुई है। यहाँ से हम इंस्पेक्ट से ये चीज़ देख पा रहे हैं। और जो बाय डिफ़ॉल्ट है वो टेक्स्ट डेकोरेशन इसमें एक अंडरलाइन हो रखा है, ठीक है। ये अंडरलाइन तुम देख रह-, देख सकते हैं यहाँ पे एक टेक्स्ट डेकोरेशन में ये एक अंडरलाइन हो चुका है, ठीक है। तो अब इस टेक्स्ट डेकोरेशन को हम अपनी मर्जी से भी सेट कर सकते हैं। जैसे मान लो कि मैंने यहाँ पे नन सेट कर दिया, ठीक है, सेमी कॉलन लगाकर। अब जब मैं लाइव प्रीव्यू करूँगा तो वो जो लाइन होगी ना यार वो हट जाएगी, ठीक है। ये जो कि क्लिक मी नाउ से वो लाइन हट चुकी है। तो I hope so यार टेक-, टेक्स्ट डेकोरेशन का मतलब हमें यहाँ पर समझ आ चुका है। अब हम एक काम करते हैं, हम एक font साइज भी इसका सेट कर देते हैं और वो कर देते हैं लेट सपोज ट्वेंटी पी एक्स, ठीक है। तो अब लाइव प्रीव्यू हम एक बार देख लेते हैं। तो ये ट्वेंटी पी एक्स इसका साइज़ हो चुका है। और एक और चीज़ हम यहाँ से, ये चीज़ मैं पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ यार font साइज़, उसके बाद में अब एक लेटर स्पेसिंग का कॉन्सेप्ट हम देख लेते हैं। और ये हमें यहाँ पर ऑप्शंस भी देता है। ये देखो ये नॉर्मल इनहेरिट पर मैं इसको लेट सपोज मैं इसको ले लेता हूँ टेन पी एक्स, ठीक है। मैं इसको यहाँ पर टेन पी एक्स ले लेता हूँ। जब मैं इसको टेन पी एक्स लूँगा तो अब देखना तुम लेटर की जो स्पे-, स्पेसिंग होगी वो यहाँ पर हो चुकी है। हर एक लेटर के बीच में एक स्पेस आ चुका है, ठीक है। तो ये मैंने जूम कर रखा है, इसका ओरिजिनल साइज दिखाऊं तुम्हें तो ये यहाँ पर ऐसा कुछ हमारी वेबसाइट दिख रही है और ये यहाँ पर वेबसाइट में ये स्पेसिंग यहाँ पर आ चुका है। और मैं यहाँ पर जूम करके इसलिए दिखाता हूँ ताकि जो विजिबिलिटी है वो अच्छे से दिखे तुम्हें, ठीक है। अब इसमें एक और हमारे पास हम एक काम कर सकते हैं, मान लो हमें लेटर की स्पेसिंग नहीं वर्ड की स्पेसिंग, स्पेसिंग चाहिए, ठीक है, तो हम इसमें वर्ड स्पेसिंग का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। हम इसमें वर्ड स्पेसिंग का यूज़ कर लेंगे, ठीक है। लेटर स्पेसिंग मैं तुम्हें बता चुका हूँ। वर्ड स्पेसिंग में क्या होगा, क्लिक मी नाउ, तो यहाँ पर एक स्पेस आ जाएगा, यहाँ पर एक स्पेस, उस लेटर स्पेसिंग में हर एक लेटर के बाद में एक स्पेस आएगा, ठीक है। तो ये हो गई थोड़ी सी यार टेक्स्ट Formatting, हम कैसे हम इसको टेक्स्ट को और अच्छे से यहाँ पे फॉर्मेट कर सकते हैं। अब एक और चीज़ यार मैं यहाँ से दिखाने वाला हूँ, वो है text transform, text transform property. अब यार होता क्या है, जब मैं एक बार लाइव प्रीव्यू तुम्हें दिखाता हूँ, ठीक है, मैं वापस एक बार लाइव प्रीव्यू करता हूँ, तो इस लाइव प्रीव्यू में वो अभी हमारा क्लिक मी नाउ यहाँ से चला चुका है। देखते हैं क्यों। ओहो, हमने यहाँ पे टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को हम लेट सपोज कैपिटलाइज कर देते हैं और एक सेमी कॉलन लगा देते हैं, ठीक है। टेक्स्ट कैपिटलाइज में मतलब वही है यार, वो चीज़ कैसी दिखेगी, ठीक है। तो अब इसमें फर्स्ट लेटर यहाँ पे बड़ा आ रहा है, क्लिक का सी एम एन, ठीक है। तो फर्स्ट लेटर्स यहाँ पर कैपिटलाइज में बड़ा आ रहा है और मान लो मुझे यहाँ पर चाहिए अपर केस, वेरियस यहाँ पर तुम्हें ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। तो अपर केस में जब मैं इसको सेलेक्ट करूँगा तो मुझे ये अपर केस में शो होगा, ठीक है। ये सारा क्लिक मी नाउ जो है ये सारे लेटर्स यहाँ पर अपर केस में होंगे। तो यही एक प्रॉपर्टी और थी कि हम टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर तुम्हें अगर सिर्फ लोअर केस में चाहिए सारे तो वो ऑप्शन भी तुम्हें यहाँ से मिल जाएगा। अब लाइव प्रीव्यू करूँगा तो अब सारा क्लिक मी नाउ सब लोअर केस में, ठीक है। तो आई होप सो यार ये टेक्स्ट Formatting की जो चीज़ें हैं वो आपको अच्छे से अब समझ आ चुकी होंगी। थोड़ा सा यार अब हम क्लास थोड़ा सा और इसको समझते हैं, टेक्स्ट Formatting को थोड़ा सा और थोड़ा अंदर जाकर घुसते हैं। और यहाँ से यार अब हम करने वाले हैं एक डिव क्लास का निर्माण, ठीक है। तो डिव क्लास का हम यार निर्माण करते हैं यहाँ पे, यहाँ लेते हैं एक डिव टैग, ठीक है, और उसमें एक क्लास बनाते हैं हम, ठीक है। क्लास का नाम आप कुछ भी क्लास का नाम लिख सकते हो यार, मैं यहाँ पर एग्जांपल के तौर पे Formatting ही यूज़ कर रहा हूँ। अब ज़रूरी नहीं है कि Formatting ही हमें यूज़ करना, आप कुछ भी अपने मर्जी से यहाँ पर नाम को लिख सकते हो, ठीक है। तो ये डिव टैग यहाँ पर आ चुका है। अब इसी डिव टैग के अंदर हमें यहाँ पर छः और डिव टैग बनाने हैं, ठीक है। तो इसको कर लेता हूँ मैं सिंपल सा कॉपी, यहाँ करा मैंने पेस्ट, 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 पेस्ट और पेस्ट। तो एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ पर छः डिव टैग, डिव टैग हो चुके हैं। अब इसमें हम अलग-अलग चीज़ें देखेंगे और उन अलग-अलग चीज़ों को यहाँ पर css की मदद से इम्प्लीमेंट करेंगे। तो उससे पहले हम एक और काम यहाँ पर करते हैं, तो हम वो करेंगे इस ये जो हमारी क्लास Formatting है हमने बनाई है, इसको मैं यहाँ से एक्सेस करूँगा डॉट Formatting से। क्लास को एक्सेस हम ऐसे ही करते हैं और इस क्लास को यहाँ एक्सेस करने के बाद में मैं यहाँ पर लिखूँगा font साइज़, ठीक है। तो font साइज़ हम इसका दे देते हैं ट्वेंटी पी एक्स, कलर दे देते हैं इसको कोई येलो कलर हम इसको यहाँ पर दे देते हैं, ठीक है। और इसके बाद और क्या हम चीज़ें कर सकते हैं, तो हम यहाँ से एक लाइन हाइट भी यहाँ पर दे सकते हैं और इसमें से हम चूज़ कर लेते हैं टू ई एम, ठीक है। अब ये टू ई एम का मतलब क्या है यार, ई एम का मतलब मैंने समझाया था कि one E M is equal to sixteen P X, ठीक है, सोलह पिक्सल। तो टू ई एम कितना ही है, सोलह इंटू दो करो बत्तीस पी एक्स, बिल्कुल सही, बत्तीस, two E M is equal to thirty two P X, one E M is equal to sixteen, तो दो E M is equal to thirty two P X. यहाँ पर ये चीज़ हो चुकी है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो अब हमने ये चीज़ कर ली है, इसके बाद अब हमें यहाँ पर कुछ करना होगा, तो मैं यहाँ पर बोल्ड ले लेता हूँ और बोल्ड मतलब वही यार जो हमारा font होता है बोल्ड, वही मैं चीज़ मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। सो माई, इसको हम लिख देते हैं यहाँ पर कुछ भी, जैसे I am bold, ठीक है। और अब इस डिव में भी हमें ऐसे ही कुछ लेना होगा, तो हम इसमें इटैलिक ले लेते हैं, ये भी font साइज़ का होगा। तुम्हें पता है html वाले पार्ट में इन सब चीज़ों को मैं डिस्कस कर चुका हूँ। सो I am italic, ठीक है। तो एक डिव हमारा ये भी हो गया। अब इस डिव में हम क्या लिख सकते हैं, तो इस एम्फेसिस हम लिख सकते हैं। अब एक चीज़ यहाँ यार, ये है ई एम एम्फेसिस, ये होता है यार फॉन्ट को करने वाला तरीका, ठीक है। और ये ई एम ये हो गई यार, हम जब पिक्सल की बात कर रहे हैं css में Formatting कर रहे हैं तब ये ई एम तो होता है, जैसे हमने यहाँ पर बोल्ड में हम लिख सकते हैं, आई में हम लिखते हैं, तो वो भी एक लिखने के style है ई एम। तो इन ये दो ई एम पूरे एक अलग चीज़ है, ठीक है। लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि नाम सेम है ई एम ई एम, पर यहाँ पर हम बात करते हैं पिक्सल की और यहाँ पर हम बात करते हैं एम्फेसिस उस लिखने के style की, ठीक है। सो तीन चीज़ें हो गई। एक और चीज़ हम यहाँ से यूज़ करते हैं वो है डिलीट, और इसमें हम लिख देते हैं डोंट डिलीट मी। ये मैं यहाँ पर कुछ भी लिख रहा हूँ यार, क्योंकि यहाँ पर मैं कोई चीज़ तुम्हें समझाना चाह रहा हूँ, ठीक है। अब वो क्या है वो जस्ट अभी तुम्हें यहाँ पर पता चलने वाला है। तो थोड़ा सा यहाँ पर अजीब हो चुका है ये, इसको फिक्स करता हूँ मैं पहले। I am italic, और एम्फेसिस में यार हमने कुछ लिखा नहीं है, ठीक है। सो I am emphasis, ठीक है। तो अब हमारा ये भी यहाँ पर हो चुका है। स्पेसिंग करता हूँ ताकि कंफ्यूजन कम हो, ठीक है। तो हमने यहाँ पर चार डिव में अभी तक लिख चुके हैं, बोल्ड में, इटैलिक में, एम्फेसिस में, डिलीट में। अब पांचवा में हम लिखेंगे स्ट्रॉन्ग, ठीक है, और इसमें लिख देते हैं वही I am strong, ठीक है। एक और हम लेते हैं डिव और इसमें हमें लिखना है मार्क, ठीक है, और इसमें हम कुछ डायलॉग लिखते हैं यार बढ़िया सा, मार्क माय वर्ड्स, ठीक है, मार्क माय वर्ड्स। तो ये डायलॉग हमने यहाँ से लिख दिया, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैंने ये चीज़ें करी क्यों है, ठीक है। मैंने यहाँ पे बोल्ड लिया, इटैलिक लिया, एम्फेसिस लिया, डिलीट लिया, स्ट्रॉन्ग लिया, मार्क लिया। यहाँ पर कुछ चीज़ तो मैं यहाँ पे दिखाना चाह रहा हूँ और वो है लाइव प्रीव्यू में सबके फंक्शनैलिटी तुम्हें पता चल जाएगी कैसे हम Formatting और स्टाइलिंग को अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हमारे पास ये सब चीज़ें यहाँ आ चुकी है। अब देखना हमारी चीज़ें यहाँ पर कितनी सुंदर हो चुकी होंगी, ठीक है। सो सबसे पहले I am bold, तो ये बोल्ड में आ चुका है। इसकी कोडिंग कौन सी है भाई, इसकी हमने कोडिंग करी है ये, ठीक है, ये डिव क्लास जो हमने I am bold, ठीक है, इतना हमें समझ आया। उसके बाद में यहाँ पर ये आया है I am italic, तो ये आई इटैलिक में लिखा हुआ आया है। इसकी कोडिंग हमने कहाँ करी है, इसकी कोडिंग करी है भाई साहब हमने यहाँ, ठीक है।
इसके बाद क्या आया, इसके बाद में यार I am emphasis, ठीक है, ये भी थोड़ा सा इटैलिक की तरह ही लिखा हुआ आता है, स्टाइलिंग में ज़्यादा अंतर नहीं होता इनके, ठीक है। तो ये इसकी कोडिंग हमने करी यहाँ। डिलीट, डिलीट में क्या होता है यार, ये जो हमने यहाँ पर हम जो भी चीज़ लिखते हैं उसके बीच में एक लाइन आ जाती है, ठीक है, डिलीट जैसी काटा पुट्टी जो हम एग्जाम में भी करते हैं, ठीक है, तो वही चीज़ हमने करी थी और उसकी कोडिंग हमने कहाँ करी, उसकी कोडिंग करी हमने यहाँ। उसके बाद में हम चाह रहे थे कोई चीज़ हमारा स्ट्रॉन्ग में लिखा जाए। अब स्ट्रॉन्ग और बोल्ड में ज़्यादा फ़र्क नहीं होता, ठीक है, बस थोड़ा बोल्ड से थोड़ा सा यहाँ पर कम तुम्हें देखने को मिल सकता है, बाकी ज़्यादा कोई डिफरेंस बोल्ड में और स्ट्रॉन्ग में मिलेगा नहीं। तो ऐसे भी हम फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, इस वजह से मैंने यहाँ पर स्ट्रॉन्ग भी करके यहाँ पर दिखा दिया। दूसरी चीज़, तुम्हें कोई चीज़ को हाईलाइट करना हो तो वो तुम इस मार्क, ये जो मार्क टैग है इसकी मदद से तुम उसको कर सकते हो। जैसे जो भी मैं इस मार्क की टैग में लिखूंगा, ओपनिंग से लेके क्लोजिंग तक में मैं जो लिखूंगा, जैसे मैंने यहाँ लिखा है मार्क माय वर्ड्स, ठीक है, तो ये मार्क माय वर्ड्स जो है ये आ जाएगा ऊपर, एक ऐसे हाईलाइट होगा ये, ठीक है, इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि ये हाईलाइट हो जाएगा मार्क माय वर्ड्स। तो अब ये देखो यार हमारी वेबसाइट कितनी बढ़िया दिख रही है यार, ठीक है, हमने एक काफ़ी सुंदर सी वेबसाइट बना चुके हैं। वही css का कमाल है यार ये सब, ठीक है, देखने में हमें काफ़ी एक सही चीज़ लग रही है। यहाँ पर हमने शेडोज़ का करा इस्तेमाल, यहाँ पर हमने order unordered list, styles, designs, और इतनी प्यारी सी हमारी वेबसाइट हो चुकी है। हम ऐसे ऐसे और चीज़ें यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, इसको डिज़ाइन कर सकते हैं वेबसाइट को बहुत ही एक अच्छे तरीके से। सो होप सो यार ये लेक्चर पसंद आया होगा। Formatting और text styling And Formatting के सारे कॉन्सेप्ट हमारे क्लियर हो चुके हैं। अभी बहुत कुछ आने वाला है यार css में भी, ठीक है। तो अभी ये सोचते हैं यार लोग कि यार ये इतना यार ये बिगनर लेवल का लगभग हो चुका है, ठीक है, इतना सोच के सोचते हैं हम css अच्छे से आ चुके हैं हमें अच्छे, पर हम इसको इस कोर्स में हम इंटरमीडिएट देखने वाले हैं, एडवांस तक टॉपिक को टच करने वाले css के। तो अभी भी css काफ़ी वीडियोस अभी भी css के और आएंगे, और अभी जब सोचो यार अभी हम इतना अच्छा कर सकते हैं तो और हम css सीख लें तो कितनी अच्छी हम एक प्रो लेवल की वेबसाइट भी यहाँ पर डिज़ाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो होप सो इस वीडियो में बने रहो, प्लेलिस्ट को एक्सेस करो, स्टेप बाय स्टेप हर एक वीडियो को देखो और मज़ा आने वाला है यार सीखने में, इंटरेस्टिंग बनाते हैं इन चीज़ों को। तो तब तक के लिए चलते हैं, see ya, have a good day, this is Tushar Badeewal signing off.